नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
पीएम मोदी ने Jharkhand वासियों को 16,800 करोड़ की 25 योजनाओं की दी सौगात। देवघर एयरपोर्ट के उद्घाटन समारोह में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देवघर से Jharkhand को 16,800 करोड़ की सौगात दी। इस अवसर पर उन्होंने मंच से रिमोट का बटन दबाकर 12 योजनाओं की आधारशिला रखी और 13 योजनाओं का उद्घाटन किया। इसमें सबसे बड़ी योजनाओं में एम्स में 250 बेड का अस्पताल व एकेडमिक बिल्डिंग की सौगात है, जिससे देवघर ही नहीं आसपास के दर्जनों जिले के लोगों को स्वास्थ्य सुविधाएं मिलेंगी। प्रधानमंत्री ने सबसे अधिक सौगात रेलवे को दी है। इसमें 35 करोड़ की लागत से तैयार हंसडीहा गोड्डा रेलवे इलेक्ट्रिफिकेशन कार्य का उद्घाटन उन्होंने किया। इसके अलावा बॉटलिंग प्लांट, गोड्डा स्टेशन में coaching yard, Jasidih rail bypass, Madhupur में वॉशिंग पीट आदि बड़ी योजनाओं की आधारशिला रखी। देवघर में बाबा बैद्यनाथ की पूजा करने वाले देश के पहले पीएम का रिकॉर्ड। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने Jharkhand की बाबा नगरी देवघर में सौगातों की बारिश कर दी है। देवघर एयरपोर्ट का उद्घाटन समेत सोलह हजार करोड़ की योजनाओं का उन्होंने तोहफा दिया है। इसके साथ ही द्वादश ज्योतिर्लिंग में से एक बाबा बैद्यनाथ धाम में पूजा अर्चना करने वाले देश के पहले प्रधानमंत्री होने का रिकॉर्ड भी उनके नाम दर्ज हो गया। आपको बता दें कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने राष्ट्रपति बनने के बाद उन्नीस सौ बावन में देवघर बाबा धाम में पूजा अर्चना की थी। देवघर से कोलकाता के लिए फ्लाइट, दिल्ली के लिए जल्द सेवा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 401 करोड़ रुपए की लागत से छह सौ सत्तावन एकड़ भूभाग में बने देवघर हवाई अड्डे का मंगलवार को उद्घाटन किया। उन्होंने नए हवाई अड्डे से विमानन कंपनी इंडिगो की देवघर कोलकाता उड़ान को भी हरी झंडी दिखाई। हवाई अड्डे की 2500 मीटर लंबी हवाई पट्टी से एयरबस ए तीन सौ बीस के विमान भी उड़ान भर सकते हैं। देवघर एयरपोर्ट से 12 जुलाई की शाम 4 बजे इंडिगो फ्लाइट संख्या छः ई उनासी छियालीस उड़ान भरी, जो कोलकाता पाँच बजकर दस मिनट पर पहुंची। देवघर के लिए कोड डी जी एच दिया गया है। यह फ्लाइट मंगलवार, गुरुवार, शनिवार और रविवार को चलेगी। पीएम मोदी देवघर आगमन को लेकर सोशल मीडिया पर रहे एक्टिव। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपने देवघर आगमन को लेकर सोशल मीडिया पर भी एक्टिव रहे। एयरपोर्ट का उद्घाटन के लिए देवघर आने की जानकारी वह ट्वीट एवं फेसबुक पर साझा करते रहे। देवघर में अपने कार्यक्रम की समाप्ति के बाद शाम पाँच बजकर सत्रह मिनट पर उन्होंने अपने ट्विटर हैंडल से ट्वीट कर देवघर वासियों का धन्यवाद जताया है। ट्विटर पर पीएम मोदी ने लिखा, देवघर की पवित्र भूमि पर उमड़ा जनसैलाब, इस अपार स्नेह के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। साथ ही बाबा मंदिर में पूजा अर्चना की फोटो भी ट्वीट किए हैं। इसके अलावा जनसभा का वीडियो भी शेयर किया गया है।
द्रौपदी मुर्मू या यशवंत सिन्हा पर सीएम हेमंत मौन। राष्ट्रपति चुनाव 2022 में अब गिनती के दिन बचे हैं। इसके बावजूद Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की अगुवाई वाली Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने अपने पत्ते नहीं खोले हैं। अब तक जेएमएम ने आधिकारिक तौर पर अपना स्टैंड क्लियर नहीं किया है। हालाँकि आदिवासी हित की राजनीति करने वाले पार्टी के अंदर खाने द्रौपदी मुर्मू को समर्थन देने की बात पूरे जोर शोर से चल रही है। विधायकों और सांसदों ने इस मसले पर अंतिम फैसला लेने के लिए भले ही दिसोम गुरु शिबू सोरेन को अधिकृत किया, लेकिन इन नेता ने अपनी भावनाओं से पार्टी सुप्रीमो को अवगत करा दिया है। द्रौपदी मुर्मू छह साल तक Jharkhand की राज्यपाल भी रही हैं। इस दौरान सोरेन परिवार से उनके अच्छे रिश्ते भी रहे हैं। माना जा रहा है कि देर सवेर हेमंत सोरेन अधिकृत तौर पर द्रौपदी मुर्मू को राष्ट्रपति चुनाव में समर्थन का ऐलान कर सकते हैं। पंकज मिश्रा को ईडी की पूछताछ से पहले ही पेट दर्द की शिकायत। ईडी की पूछताछ से पहले ही Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के बरहेट विधानसभा क्षेत्र के विधायक प्रतिनिधि पंकज मिश्रा गंभीर रूप से पेट दर्द की शिकायत पर साहेबगंज के एक अस्पताल में भर्ती हो गए हैं। वे पिछले कई दिनों से बीमार चल रहे थे और इलाज के सिलसिले में ही उत्तराखंड के रुद्रप्रयाग गए थे, जहाँ ईडी ने शुक्रवार को छापेमारी के दिन पूछताछ की थी। छापेमारी के बाद ईडी ने उनसे विधिवत पूछताछ के लिए नोटिस जारी किया था। ईडी के आधिकारिक सूत्रों के अनुसार मंगलवार को पंकज मिश्रा को प्रवर्तन निदेशालय रांची कार्यालय में प्रस्तुत होना था, लेकिन इसी बीच वे बीमार हो गए, जिसके चलते उनसे पूछताछ नहीं हो सकी। रांची देवघर के बाद Jharkhand को मिले तीन और एयरपोर्ट। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के देवघर आगमन पर नागरिक उड़ान मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने Jharkhand को तीन और एयरपोर्ट को तोहफा दिया है। सिंधिया ने मंगलवार को बड़ा ऐलान करते हुए कहा है कि जल्द ही बोकारो, dumka और जमशेदपुर में एयरपोर्ट बनेंगे। देवघर एयरपोर्ट पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का गर्मजोशी से स्वागत करने के बाद मंगलवार को नागरिक उड़ान मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने मंच से घोषणा की है कि Jharkhand को तीन और हवाई अड्डा मिलेंगे। उन्होंने यह भी कहा है कि कनेक्टिविटी बढ़ाने के लिए राज्य में चौदह नए हवाई मार्ग उपलब्ध कराए जाएँगे। सिंधिया प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ Jharkhand पहुँचे हैं। बता दें, इस बीच पीएम मोदी ने Jharkhand में 16,835 करोड़ की विकास योजनाओं का शिलान्यास भी किया है। शिक्षक पात्रता परीक्षा के पेच में पारा शिक्षकों का मानदेय। Jharkhand में समग्र शिक्षा अभियान के तहत कार्य कर रहे कई पारा शिक्षकों के मानदेय में वृद्धि का मामला टेट के पेच में फंस गया है। Jharkhand सरकार ने शिक्षक पात्रता परीक्षा टेट उत्तीर्ण सभी पारा शिक्षकों को 50 प्रतिशत मानदेय एक मुश्त बढ़ाने का निर्णय तो लिया, लेकिन लगभग पाँच हज़ार पारा शिक्षकों को इसका पूरा लाभ इसलिए नहीं मिल रहा क्योंकि इन्होंने कक्षा छः से आठ के लिए टेट परीक्षा उत्तीर्ण की। इनकी नियुक्ति कक्षा एक से पाँच के बच्चों को पढ़ाने के लिए की गई थी। इन्हें तीस प्रतिशत मानदेय वृद्धि का ही लाभ मिल रहा है।
आईएएस पूजा सिंघल ने जज साहब से जमानत देने की लगाई गुहार। ईडी की विशेष अदालत में मनी लॉन्ड्रिंग मामले में आरोपित निलंबित आईएएस अधिकारी पूजा सिंघल की जमानत याचिका पर सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान ईडी के विशेष लोक अभियोजक बीएमपी सिंह की ओर से जवाब दाखिल किया गया। इसके बाद पूजा सिंघल के अधिवक्ता की ओर से अदालत से समय की मांग की गई। इस पर अदालत ने उनके अनुरोध को स्वीकार कर लिया। मामले में सुनवाई के लिए 19 जुलाई की तिथि निर्धारित की गई। बता दें कि पूजा सिंघल ने खराब स्वास्थ्य का हवाला देते हुए जमानत दिए जाने की मांग की गई है। याचिका में कहा गया है कि उन्हें थायराइड की समस्या है। पूजा सिंघल 25 मई से बिरसा मुंडा केंद्रीय कारा में बंद है। ईडी की टीम में मनी लॉन्ड्रिंग के आरोप में 11 मई को गिरफ्तार किया गया था। हेमंत सरकार के मंत्री आलमगीर आलम पंकज मिश्रा को नोटिस। Jharkhand हाई कोर्ट के जस्टिस एस के द्विवेदी की अदालत ने शंभू भगत से मारपीट मामले में राज्य सरकार के मंत्री आलमगीर आलम और Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के विधायक प्रतिनिधि पंकज मिश्रा को नोटिस जारी किया है। इसके साथ ही अदालत ने सीबीआई से भी जवाब मांगा है। केंद्रीय जांच एजेंसी से कोर्ट ने पूछा है कि आदेश मिलने के बाद सीबीआई इस मामले की जांच कर सकती है या नहीं। अदालत ने मौखिक रूप से कहा है कि इस मामले में प्रभावशाली व्यक्ति शामिल हैं, इसलिए प्रार्थी की सुरक्षा सुनिश्चित करना साहेबगंज एसपी का काम है। अगर प्रार्थी को कुछ हुआ तो इसके लिए साहेबगंज एसपी और बड़हरवा थाना प्रभारी जिम्मेदार होंगे। गढ़वा के स्कूल में प्रार्थना के नियम बदलने की विवाद पर आयोग ने लिया संज्ञान। राष्ट्रीय बाल संरक्षण अधिकार आयोग ने गढ़वा उपायुक्त को नोटिस जारी करते हुए जवाब मांगा है। आयोग के अध्यक्ष प्रियंक कानूनगो ने गढ़वा जिले के एक स्कूल में प्रार्थना के नियम और तरीकों को बदलने की घटना पर संज्ञान लेते हुए प्रशासन को जांच रिपोर्ट देने को कहा। रिपोर्ट की डेडलाइन 14 जुलाई तक निर्धारित की गई है। एनसीपीसीआर को शिकायत मिली है कि स्कूल के छात्रों पर शरिया और इस्लामिक तरीके थोपने का प्रयास किया जा रहा है। इसके बाद आयोग ने पहल करते हुए जिला प्रशासन से पूरी घटना की विस्तृत जानकारी मांगी है। ईमेल कर अवकाश की अनुमति ले उपायुक्त कार्मिक विभाग। राज्य सरकार ने सभी जिलों के उपायुक्तों को निर्देश दिया है कि वे मुख्यालय छोड़ने या आकस्मिक अवकाश की सूचना मुख्य सचिव और कार्मिक विभाग को ईमेल से दे। इस आशय का निर्देश पूर्व में भी उपायुक्तों को दिया जा चुका है। इसके बावजूद कई उपायुक्त आकस्मिक अवकाश और मुख्यालय छोड़ने की अनुमति लेने में तय दिशा निर्देश को पूरी तरह से नहीं मान रहे। सूत्रों के अनुसार यह देखा जा रहा है कि कई जिलों के उपायुक्त अपना मुख्यालय छोड़ने के लिए मुख्य सचिव, कार्मिक प्रशासनिक सुधार, राजभाषा विभाग के प्रधान सचिव को व्हाट्सएप कर अवकाश पर चले जा रहे हैं। जानकारी के अनुसार मुख्य सचिव ने इस प्रवृत्ति को उचित नहीं माना है।
Jharkhand में तीन महीने बाद नगर निकाय चुनाव। Jharkhand में पिछले दो साल से लंबित नगर निकायों के चुनाव बरसात के बाद कराए जाएंगे। राज्य निर्वाचन आयोग ने ऐसा संकेत दिया है। नगर निकाय चुनाव की नियमावली में फेरबदल को सरकार ने मंजूरी दे दी है। Jharkhand नगर पालिका निर्वाचन एवं चुनाव याचिका संशोधन नियमावली 2022 की सूचना जारी कर दी गई है। नई नियमावली के अधिसूचित होते ही निकाय चुनाव कराने का रास्ता साफ हो गया है। राज्य में एक दर्जन से ज़्यादा नगर निकायों के चुनाव 2022 तक हो जाने चाहिए थे। ये चुनाव 10 जिलों के 14 नगर निकायों में 2020 में होने थे, लेकिन कोविड 19 सहित कई कारणों से यह चुनाव भी टलता रहा। मुख्यमंत्री 15 जुलाई को 10,000 युवाओं को देंगे नियुक्ति पत्र। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन जल्द ही राज्य के 10,000 युवाओं को नियुक्ति पत्र सौंपेंगे। अब तक की तैयारी के अनुसार 15 जुलाई को Ranchi के मोराबादी मैदान में रोजगार मेला लगाकर युवाओं को नियुक्ति पत्र सौंपा जाएगा। जानकारी के अनुसार श्रम नियोजन प्रशिक्षण एवं कौशल विकास विभाग द्वारा विभिन्न जिलों में आयोजित भर्ती कैंप के माध्यम से युवाओं का चयन किया गया है। इस दौरान उद्योग विभाग की ओर से भी विभिन्न कंपनियों में चयन किए गए स्थानीय युवाओं को भी नियुक्ति पत्र सौंपा जाएगा। इस संबंध में श्रम विभाग के सचिव प्रवीण कुमार टोप्पो ने सोमवार को बैठक भी की है। शॉर्ट सर्किट होना तय, मुफ्त बिजली पर पीएम मोदी ने किया सावधान। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मंगलवार को Jharkhand को एयरपोर्ट, एम्स समेत 16,800 करोड़ रुपए की कई योजनाओं की सौगात दी। प्रधानमंत्री ने बाबा बैद्यनाथ की पूजा अर्चना के बाद जनसभा को संबोधित करते हुए देश के लोगों को शॉर्टकट की राजनीति करने वालों से सावधान किया। पीएम मोदी ने मुफ्त बिजली, मुफ्त बस सफर जैसे वादों से लोगों को सावधान करते हुए कहा है कि इस तरह के वादे एक दिन जनता को ही कंगाल करते हैं। उन्होंने यह भी कहा है कि शॉर्टकट करने वालों का शॉर्ट सर्किट होना तय है। सपना हुआ पूरा, सीएम Hemant ने एयरपोर्ट पर जताई खुशी। देवघर एयरपोर्ट, एम्स समेत 16,800 करोड़ रुपए की अनेक परियोजनाओं के उद्घाटन और शिलान्यास को लेकर Jharkhand के सीएम हेमंत सोरेन ने पीएम मोदी का आभार जताया। मुख्यमंत्री ने इस दिन को ऐतिहासिक बताते हुए कहा है कि जिस सपनों को 2010 में देखा गया था उसे आज पीएम मोदी ने पूरा किया है। उन्होंने यह भी कहा कि Jharkhand अब विकास करने लगा है और केंद्र सरकार का सहयोग बना रहा तो अगले पाँच से सात साल में अग्रणी राज्यों में शामिल होगा। पीएम मोदी ने गढ़वा रोड से यूपी के महुअरिया डबल ट्रैक का किया उद्घाटन। पीएम मोदी ने मंगलवार को देवभूमि देवघर से पूर्व मध्य रेलवे के गढ़वा रोड चोपन रेलखंड पर अवस्थित गढ़वा रोड से महुअरिया यूपी तक आठ सौ छियासठ करोड़ रुपए की लागत से सड़सठ किलोमीटर लंबी नवनिर्मित दोहरी रेलवे लाइन का ऑनलाइन उद्घाटन किया। इस अवसर पर रेलवे विभाग द्वारा नगर उटारी स्टेशन पर कार्यक्रम का आयोजन किया गया था। प्रधानमंत्री द्वारा किए गए ऑनलाइन उद्घाटन और उनके संबोधन का बड़े स्क्रीन पर सीधा प्रसारण भी किया गया।
रेलवे डबलीकरण प्रोजेक्ट का उद्घाटन होते ही मौजूद लोगों ने ताली बजाकर इसका स्वागत किया। इस दौरान धनबाद रेल मंडल के डीआरएम सहित रेलवे के कई बड़े पदाधिकारी एवं स्थानीय गणमान्य लोग मौजूद थे। तमिलनाडु में फंसी Jharkhand की छह बेटियाँ लौटी। Jharkhand के पश्चिमी सिंहभूम जिले की छह युवतियों की तमिलनाडु से सुरक्षित घर वापसी हो गई है। वे काम के सिलसिले में वहां गई हुई थी। घर लौटने की बात कहने पर ठेकेदार द्वारा उन्हें रोक लिया गया था और Jharkhand वापस नहीं लौटने दिया जा रहा था। इसके बाद इन्होंने राज्य सरकार से मदद की गुहार लगाई थी। इसके बाद राज्य सरकार की पहल पर ये सुरक्षित वापस लौट आई हैं। इनके चेहरे पर मुस्कान बिखर रही है। जेएसएससी ने फोटो व हस्ताक्षर अपलोड करने का दिया अंतिम मौका। Jharkhand सामान्य स्नातक योग्यताधारी संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा के तिरपन सौ बयालीस अभ्यर्थियों को फोटो व हस्ताक्षर अपलोड करने के लिए अंतिम अवसर दिया गया। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग की ओर से वैसे अभ्यर्थी की तस्वीर व हस्ताक्षर अपलोड करने के लिए 12 जुलाई से 18 जुलाई की मध्य रात्रि तक आयोग की वेबसाइट पर लिंक उपलब्ध कराया जाएगा। बारिश नहीं होने से किसान परेशान, महिलाएं ने की पूजा। हाथों में छोटे बड़े बर्तन लेकर सड़क पर पंक्तिबद्ध होकर मंगलवार को महिलाएं निकली। यह महिलाएं किसी जन आंदोलन या फिर किसी के खिलाफ धरना प्रदर्शन के लिए नहीं, बल्कि भगवान इंद्र की पूजा करने एवं भगवान को खुश करने के लिए निकली हैं, ताकि अच्छी बारिश हो और किसान खेती कर सके। बता दें, सावन के महीने में भी खेतों में पानी नहीं होने की वजह से अन्नदाताओं को धान की खेती करने में भारी परेशानी हो रही है। अगर समय से धान की बुआई नहीं होती है तो किसानों के समक्ष बड़ी संकट उत्पन्न हो जाएगी। पीएम मोदी ने देवघर एयरपोर्ट जनता को किया समर्पित। पीएम मोदी ने मंगलवार को 401.03 करोड़ की लागत से बनी देवघर एयरपोर्ट जनता को समर्पित किया। इसके साथ ही Jharkhand में एयरपोर्ट की संख्या दो हो गई है। देवघर के अलावा रांची का भगवान बिरसा मुंडा एयरपोर्ट है। अब बोकारो, dumka और जमशेदपुर से भी जल्द हवाई सेवा उपलब्ध होगी। इस संबंध में केंद्रीय नागरिक उड़ान मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने देवघर में इसके संकेत भी दिए हैं। बता दें, समारोह में केंद्रीय नागरिक उड़ान मंत्री श्री सिंधिया ने कहा है कि देवघर के लोगों ने जो सपना देखा था, आज वह सपना एयरपोर्ट और सोलह हजार करोड़ की योजना के रूप में सरकार हो रही है। केंद्र का सहयोग रहा तो सबसे आगे होगा Jharkhand, सीएम Hemant. देवघर में हवाई अड्डा के उद्घाटन समारोह में Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने देवघर में अपने संबोधन की शुरुआत में सबका अभिनंदन जोहार से किया। सभी का स्वागत और शुभकामनाएं देते हुए हेमंत सोरेन ने कहा, आज सिर्फ देवघर ही नहीं पूरे Jharkhand के लिए ऐतिहासिक दिन है। हम जो सपने देखते हैं जब वो पूरा होता है तो इसकी खुशी कुछ और होती है।
इस सपने को पूरा करने के लिए प्रधानमंत्री आए हैं, यह गौरव की बात है। देवघर एयरपोर्ट का उद्घाटन हो रहा है। केंद्रीय नागरिक उड़ान मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने भी कई घोषणाएं की है। उम्मीद है कि वो सपना भी जल्द पूरा होगा। मैं आदरणीय प्रधानमंत्री जी को जल मार्ग की भी जानकारी देते हूँ, जिसका निर्माण लगभग पूरा हो गया है। वर्षों से यह राज्य एक जगह खड़ा था, अब हिलता और चलता दिख रहा है। पीएम मोदी ने रांची रेलवे स्टेशन के पूर्ण विकास का किया ऑनलाइन शिलान्यास। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा रांची स्टेशन के पूर्ण विकास के शिलान्यास कार्यक्रम का सीधा प्रसारण रांची रेलवे स्टेशन परिसर में दिखाया गया। इस मौके पर रांची रेलवे स्टेशन में मौजूद विधायक सीपी सिंह ने कहा कि रांची रेलवे स्टेशन न सिर्फ राज्य का बल्कि विदेशों से भी बेहतर रेलवे स्टेशन होगा। उन्होंने कहा है कि एक समय ऐसा था जब दूसरे राज्यों में जो रेलगाड़ियां की बोगी रिजेक्ट हो जाती थी उसे Jharkhand भेज दिया जाता था, लेकिन अब उस तरह की व्यवस्था खत्म की गई है और राज्य में बेहतर रेलगाड़ियां चलना शुरू हुई है। Jharkhand हाई कोर्ट ने मधुकांत को नहीं दी विदेश जाने की अनुमति। Jharkhand हाई कोर्ट ने मंगलवार को चौंतीसवें राष्ट्रीय खेल घोटाला मामले में आरोपित मधुकांत पाठक की विदेश जाने के लिए पासपोर्ट रिलीज करने वाली याचिका को खारिज कर दिया। दरअसल आरोपित मधुकांत पाठक का निचली अदालत में पासपोर्ट जमा है। पाठक ने कोर्ट में दो आवेदन किए थे। इसमें से एक में उन्होंने अपने पोते को देखने के लिए विदेश जाने की इच्छा जताना चाहते हैं। वह विदेश में दो माह का समय बिताना चाहते हैं। उन्होंने कोर्ट से पासपोर्ट रिलीज करने का आग्रह किया था। Jharkhand के दो सौ अड़सठ प्रखंड संसाधन केंद्र आईसीटी सुविधाओं से होगा लैस। Jharkhand में समग्र शिक्षा अभियान के तहत कार्यरत प्रखंड संसाधन केंद्र अब इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी से लैस किए जाएंगे। केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय ने Jharkhand के दो सौ अड़सठ प्रखंड संसाधन केंद्रों में इन सुविधाओं को बहाल करने की स्वीकृति प्रदान कर दी है। इससे प्रखंड साधन सेवियों को शिक्षकों को शैक्षणिक सहयोग प्रदान करने तथा ऑनलाइन शैक्षणिक सामग्री भेजने में आसानी होगी। धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें Jharkhandi News फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूले।